Hello everyone, welcome to PES। तो यहाँ पे हम Geography Class 6 जो है उसकी एनसीईआरटी जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। तो ये हमारा चैप्टर 6 रहेगा, Major Landforms Of the Earth। अच्छा, तो हमारा चैप्टर रहेगा Major Landforms Of the Earth। तो यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई, यही बोली गई कि आपने देखे होंगे कुछ लैंडफॉर्म फीचर्स जो है वो हमें देखने को मिलते हैं हमारी अर्थ के ऊपर, जो कि हमने यहाँ पे फिगर 6.1 जो है उसमें शो किए हैं, जो कि हम देख सकते हैं। तो चलिए एक बार देख लेते हैं। ये देखो, जैसे कि आप देख सकते हो, ये आ गया हमारा माउंटेन, ये आ गया माउंटेन रेंज। तो पहले तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि माउंटेन क्या होता है और माउंटेन रेंज जो है वो क्या होती है। माउंटेन तो हम बोलेंगे अगर आपको ऐसे सिंगल ऐसे देखने को मिल रही है इसको तो हम क्या बोलेंगे, माउंटेन। लेकिन ऐसे ही आपको ये एक, अ, ऐसे पहाड़ देखने को मिला, साथ एक और, साथ एक और, ऐसे एक लाइन एक चेन में आपको देखने को मिल रही है, या फिर आप बोल सकते हो कि ऐसे पैरेलल देखने को मिल रही है, ये पैरेलल में देखने को मिल रही है, ठीक है। तो इस टाइप की अगर आपको देखने को मिल रही है तो इसको भी हम क्या बोलते हैं, इसको माउंटेन रेंज बोलते हैं। तो आप इन शॉर्ट ये याद रखो, सिंगल जो हमारा एक पहाड़ होगा उसको माउंटेन बोलेंगे। और ऐसे आप देखो कि कई सारे माउंटेन्स का एक कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है, एक झुंड देखने को मिल रहा है, उसको हम क्या बोल देते हैं, चाहे वो एक सीक्वेंस, अ, सीक्वे-, अ, सीक्वेंस में गए होंगे लाइन में, या फिर वो पैरेलली होंगे, ठीक है। तो उनको हम क्या बोलते हैं, माउंटेन रेंज बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप पिक्चर में देख लो, थोड़ी क्लैरिटी हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे हम देखें, ये देखो माउंटेन एक, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, कई सारी माउंटेन्स जो है वो इकट्ठी हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये हमारी माउंटेन रेंज है। बट इसी को ही हम सिंगल को क्या बोल देते हैं, ऐसे माउंटेन बोलते हैं, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि ये आपका, अ, लैंड फॉर्म फीचर आ गई 1, ये आ गया आपका 2 माउंटेन रेंज। जैसे कि प्लेट्यूज देख लो 3, जैसे कि आप, अ, प्लेन्स देख सकते हो, अ, प्लेन्स ये आपके 4 ग्रीन कलर के हमारे, ठीक है, इससे रिप्रेजेंट किया हुआ है क्योंकि वेजिटेशन वगैरह तो इसलिए हम इससे रिप्रेजेंट करते हैं। तो बाकी ये लेक आ गया आपका, ठीक है, ये आपका, अ, ये देख लो, ये भी प्लेन्स है आपका, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं ये सारे, अ, रीजन है जो कि हम बोल सकते हैं कि ये हमारे क्या है, एक लैंड फॉर्म्स हैं जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो बाकी जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे तब तक आपको क्लैरिटी अच्छे से हो जाएगी। बट एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जनरली आप देखो अर्थ जो है, एक सेकेंड, अर्थ जो है आपको ऐसे फ्लैट ऐसे सीधी नहीं देखने को मिलती, उसमें कुछ ना कुछ आपको जो है, जैसे यहाँ से फ्लैट है, यहाँ से जो है इसकी हाइट देखने को मिलेगी, यहाँ से हो सकता है प्लेट्यू बन जाए, यहाँ से हो सकता है थोड़ा डिप्रेशन आ जाए, हो सकता है यहाँ से थोड़ा सा एक छोटी सी हिल हो, है ना। तो आप देख रहे हो कि अर्थ जो है बिल्कुल आपको सेम फ्लैट नहीं देखने को मिल रही, पहले फ्लैट है, फिर थोड़ा सा आपको हाइट देखने को मिल रही है, फिर थोड़ी छोटी सी हाइट देखने को मिल रही है, फिर डिप्रेशन देखने को मिल रहा है, है ना, फिर थोड़ी सी हाइट, ऐसे आपको फ्लैट देखने को मिल, अ, देख, देखने को नहीं मिल रही। आपको इवननेस जो है, इवननेस जो है वो आपको देखने को नहीं मिल रही, आपको यहाँ पे अनइवन सरफेस जो है वो देखने को मिल रहा है, कहीं आपको सीधा देखने को मिल रहा है और कहीं आपको जो है हाइट देखने को मिल रही है, डिप्रेशन देखने को मिल रहा है, है ना। तो इस टाइप की आपको चीज़ें जो है वो देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पे ये वही चीज़ बोली गई है कि हम इसको भी यहाँ पढ़ लेते हैं, वही चीज़ लिखी हुई है। देखो देखो, you will notice that some surface of the earth is not same everywhere. वही चीज़, हमारा जो अर्थ का सरफेस है वो सेम नहीं होता, कहीं पे आपको फ्लैट देखने को मिलता है और कहीं पे आपको माउंटेन से हाइट देखने को मिलती है, कहीं डिप्रेशन देखने को मिलता है। वही चीज़ लिखी है। The earth has infinite variety of landforms. अब अर्थ में जो है वो कई सारे लैंडफॉर्म्स देखने को मिलते हैं। अर्थ में आपको माउंटेन भी देखने को मिलेगा, ये भी क्या एक लैंडफॉर्म। अर्थ में आपको प्लेट्यू भी देखने को मिलेगा, ये क्या एक लैंडफॉर्म। अर्थ में आपको प्लेन्स भी देखने को मिलेगा, ये क्या एक लैंडफॉर्म। तो अर्थ में आपको इनफाइनाइट वैरायटी ऑफ लैंडफॉर्म जो है वो देखने को मिलते हैं। Some part of lithosphere may be rugged and some flat. अगर हम बात करें अब लिथोस्फेयर क्या होता है, जैसे आप हायर क्लासेस में जाओगे वहाँ पे अच्छे से क्लैरिटी होगी, बट आप अभी यही समझो लिथोस्फेयर क्या हमारा ये लैंड होता है, ठीक है, लैंड होता है जिसके ऊपर हम आ, मतलब कि हम आ, रहते हैं, ठीक है, जिसके ऊपर माउंटेन्स रिजाइड कर रही हैं, तो आप लिथोस्फेयर उसको मान सकते हो। आपका अपर पोर्शन जो हमारा अर्थ का होता है जो कि आपको देखने को मिल रहा है, इसको लिथोस्फेयर हम बोलेंगे, ठीक है। बाकी अंदर का भी पोर्शन बट ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे, इसकी कुछ एक लिमिट होती है, किसकी एक डेप्थ होती है, वो यहाँ पे हम नहीं देखेंगे, जैसे हायर क्लासेस में जाएंगे वहाँ पे डिस्कस करेंगे। बट अभी आप छोटी क्लास के अकॉर्डिंग अभी आप यही याद रखो कि आ, हमारा जो अर्थ है, जो आपका जो अर्थ सरफेस है, ये बिल्कुल आपको फ्लैट देखने को नहीं मिलता, इसमें आपको रग्ड देखने को मिलता है, यानी कि अनइवननेस, अनइवननेस जो है वो आपको देखने को मिलती है, यानी कि आपको यहाँ पे फ्लैट है, यहीं पे आपको माउंटेन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको प्लेट्यूज भी देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको डिप्रेशन भी देखने को मिल रहा है, है ना। तो आपको सेम ऐसे फ्लैट ऐसे सरफेस नहीं देखने को मिल रहा, कहीं हाइट कहीं डिप्रेशन, इस टाइप की चीज़ें जो है वो देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पे ये वही चीज़ें जो हैं ये बोली गई हैं। अच्छा, फिर हम बात करते हैं कि आ, फिर हम बात करते हैं these landforms are a result of two processes. और जितने भी हमारे यहाँ पे लैंडफॉर्म्स बनते हैं, चाहे वो आपका माउंटेन होगा, प्लेट्यू होगा, प्लेन होगा, वैलीज होंगी रिवर की, ये जितने भी लैंडफॉर्म्स हैं ये टू प्रोसेसेस का ही रिजल्ट है। You will be amazed to know that the ground you standing on is slowly moving. और यहाँ पे ये भी बोला गया कि आपको जानने में बड़ा एक अजीब लगेगा कि जिस ग्राउंड के ऊपर आप खड़े हुए हो ना, ये ग्राउंड भी जो है वो मूव कर रही है। अब कितना मूव कर रही है तो आप ये बात मान सकते हो कि 0.5 सेंटीमीटर साल का इतना जो है हमारी अर्थ जो है उसमें मूवमेंट जो है टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ जो है वो देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो आप ये देख सकते हो कि हमारी अर्थ भी जो है वो स्टेशनरी नहीं है, अर्थ भी हमारी जो है उसके अंदर मूवमेंट देखने को मिलती है। जो प्लेट्स हैं लिथोस्फेरिक प्लेट्स, उसमें हमें मूवमेंट देखने को मिलती है। अब लिथोस्फेरिक प्लेट्स क्या है, वो जैसे हायर क्लासेस में जाओगे वहाँ पे आपको अच्छे से क्लियर होगा। तो ये आप मानकर चलो ये अर्थ सरफेस है जिसके ऊपर आप खड़े हुए हो, ये भी बेसिकली मूव कर रही है और बड़ी स्लो मूवमेंट है इसकी, कितनी 0.5 सेंटीमीटर या फिर 1 सेंटीमीटर आप कर सकते हो एक साल में, जो कि हम फील नहीं कर सकते, रियलाइज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जिसके कारण हमें क्या है, इसकी मूवमेंट का हमें फील जो है वो नहीं हो पाता और ये बेसिकली रियलिटी में हमारी अर्थ जो है वो आ, हमारी मूव करती है। अब यहाँ पे वही चीज़ बोली गई है कि आ, वही चीज़ की ग्राउंड पे जिस पे आप खड़े हो वो ग्राउंड बेसिकली जो है वो क्या कर रही है, मूव कर रही है। Within the earth a continuous movement is taking place, वही चीज़ मैंने बोली कि अर्थ के अंदर जो है वो कॉन्टीन्यूस मूवमेंट जो है वो देखने को मिल रही है। अब बाकी अर्थ को हम डिटेल में आगे देखेंगे, जैसे कि ये अगर हम बात करें, जैसे तीन लेयरिंग होती है अर्थ की, ये आता आपका क्रस्ट, ये आता आपका मेंटल, ये आता आपका कोर, ठीक है। तो यहीं पे आपकी लिथोस्फेरिक प्लेट्स होती हैं आपकी, ठीक है, जो कि मूवमेंट करती। बाकी यहाँ पे आपको समझ नहीं आएगा, हायर क्लासेस में जाएंगे वहाँ पे आपको अच्छे से पता चल जाएगा। अभी आप यही याद रखो कि हमारे अर्थ के अंदर जो है वो कॉन्टीन्यूस मूवमेंट हो रही है प्लेट्स की और उन प्लेट्स में इंटरेक्शन होती है। वो इंटरेक्शन कन्वर्जेंस होती है, डाइवर्जेंट होती है, स्लाइडिंग होती है। कन्वर्जेंट में क्या होता है, ये एक प्लेट है, ये दूसरी प्लेट है, ये दोनों प्लेट क्या करती हैं, कोलाइड करती हैं। कोलाइड करेंगी तो इनमें कुछ ना कुछ आ, हमें रिएक्शन देखने को मिलेगा, तो वो क्या होता है, उससे ये यहाँ पे माउंटेन बन जाती है। बस अभी आप यही याद रखो। फिर हम बात करते हैं जैसे कि जैसे कि ये तो हो गया हमारा कन्वर्जेंस का। डाइवर्जेंट में क्या होता है, एक प्लेट इधर को जाती है, एक लिथोस्फेरिक प्लेट इधर को जाती है। तो यहाँ से क्या होता है, हमारा लावा बाहर आता है और मैग्मा जो भी मैग्मा बाहर आएगा, लावा की फॉर्मेशन होकर यहाँ पे सॉलिडिफिकेशन होती है। और हम ये बोलेंगे यहाँ पे हमारा वॉल्केनिक फीचर वगैरह इस टाइप की चीज़ें देखने को मिलती है, जो कि आप इन शॉर्ट बोल सकते हो मिड अटलांटिक रिज जो हमारा अटलांटिक ओशन में, वहाँ पे भी सेम प्रोसेस यही चल रहा है, ठीक है। तो जो कि आप ये भी आइडिया रख सकते हो, बट बट आपको यहाँ पे डिटेल में नहीं जाना इतना, जैसे हम हायर क्लासेस में जाएंगे ना वहाँ पे ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक एक करके जो है वो आती जाएंगी, ठीक है। तो ठीक है, देखो फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि वही चीज़ बोला है कि पहले हम बात करें इंटरनल प्रोसेस जो होता है हमारा अर्थ के अंदर, वो बेसिकली अपलिफ्टमेंट करता है। तो यही जो हमारे सेवरल प्लेसेस हैं, या फिर आप बात कर सकते हो कि हमारी जो माउंटेन्स वगैरह जितनी भी बन रही हैं, ठीक है, तो ये हमारी जितनी भी बनी है बेसिकली इंटरनल प्रोसेस के कारण बनी है। वो इंटरनल प्रोसेस क्या है, अभी उसके डिटेल में नहीं जाओ, बस ये इंटरनल प्रोसेस हमारे अर्थ के अंदर कुछ इस टाइप की टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ होती है, हमारी प्लेट्स के बीच में कन्वर्जेंस होती है, यानी कि कन्वर्जेंट होती है, हमारी दो प्लेट पास पास आती टकराती है और इससे माउंटेन वगैरह जो है वो बन जाती है, ठीक है।
अच्छा, अब हम बात करते हैं कि, अ, ये तो हो गया जी इंटरनल प्रोसेस। अब हम बात करें द सेकंड और the external process is the continuous wearing down and rebuilding of the land surface. यानी कि हम बात करें अब एक्सटर्नल प्रोसेस भी देखने को मिलता है। अब एक्सटर्नल प्रोसेस यही है कि अब एक बार माउंटेन तो बन गई, अब उस माउंटेन के ऊपर जो है हमारे, अ, कुछ इ-, अ, इरो, अ, एजेंट ऑफ इरोजन जिनको हम बोल सकते हैं, उस, उसमें आपका वो, अ, हम ये बोलेंगे कि रिवर भी हो सकता है, विंड भी हो सकती है, ग्लेशियर्स भी हो सकते हैं। तो ये रिवर, विंड, ग्लेशियर्स ये क्या होते हैं, हमारे एजेंट होते हैं इरोड करने के, ठीक है। बाकी इसको डिटेल में आगे देखेंगे। तो ये क्या करते हैं, ये जितने भी, अ, रिवर्स हैं, विंड है, अब जैसे सपोज करो ये अगर आपकी माउंटेन है, ठीक है, ये सपोज करो ये माउंटेन है, ठीक है। अब यहाँ पे विंड आएगी, विंड इस पे स्ट्राइक करेगी इस माउंटेन को, तो ये वेरिंग करेगी ना, इरोड करेगी ना। कॉन्टीन्यूस अगर विंड जो है वो स्ट्राइक करती जाती है इसके ऊपर, तो ऑब्वियस सी बात है ये हमारी माउंटेन जो है इसकी हाइट कितनी हो जाएगी, छोटी हाइट हो जाएगी। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं वेयरिंग डाउन, यानी कि इरोड हो रही है हमारी माउंटेन और उसकी हाइट देखो कितनी रिड्यूस हमें देखने को मिल रही है। जैसे कि आप एग्जांपल अगर हम बात करें अरावलीज माउंटेन की बात कर लो, ये जो अरावलीज माउंटेन है ना, ये पहले क्या हुआ करती थी हमारी, इनकी हाइट्स वगैरह जो है वो अच्छी खासी हुआ करती थी, ये यंग हुआ करती थी किसी टाइम पीरियड पे। बट क्या हुआ इस पर ये मिलियन ऑफ ईयर्स अगो, अ, मतलब कि यंग थी, बट आज के टाइम पे क्या है, इस पर कई सारी इरोजन जो है वो हो चुकी है। विंड ने एक्शन किया हुआ इस अरावली के ऊपर और इससे बार बार, अ, मतलब कि विंड जब स्ट्राइक करेगी तो इस पहाड़ को क्या करेगी, वो तोड़ेगी। तो यहाँ पे इरोजन होगी, तो इरोजन होगी जिससे क्या होगा, इसकी हाइट जो है वो छोटी हो जाएगी। तभी आपको अरावली आज के टाइम पे जो है वो छोटी देखने को मिलती है, ठीक है। तो पहले जब यंग थी उस समय इसकी जो पीक हुआ करती थी कोनिकल पीक हुआ करती थी माउंटेन की, बट अब इतनी इरोजन होगी जिसके कारण कोनिकल पीक जो है वो ख़त्म हो चुकी है। अब इसकी फ्लैटेंड एंड राउंडेड, अ, हमें जो है वो देखने को मिलते हैं इसका टॉप अरावली का। तो ऐसा ही बोला जाता है जो हिमालयाज़ है ना, ये तो अभी यंग है, बट अरावली भी किसी टाइम पे इसी की तरह जो है वो यंग हुआ करती थी। बट ये बोला गया है कि अब, अ, जैसे हिमालयाज़ अभी यंग है, ये भी आने वाले टाइम पे जो है हमारी ये एक ओल्ड, अ, फोल्ड माउंटेन बन जाएगा हिमालयाज़ भी, वो भी अरावली की तरह जो है उसकी भी हाइट जो है वो छोटी हो जाएगी और टॉप जो है उसका राउंडेड हो जाएगा, जो कि आज के टाइम पे हिमालयाज़ आपको ऐसे कोनिकल पीक देखने को मिलती है, है ना। तो ये सारी वो चीज़ें हम बोलेंगे, ये जो इसकी कोनिकल पीक से कन्वर्ट होकर राउंडेड टॉप बन रहा है और हाइट हमारी, अ, माउंटेन्स की छोटी हो रही है, ये बेसिकली किसके कारण है, ये एक्सटर्नल प्रोसेसेस हैं, ठीक है। यहीं पे आप अभी तो मैंने आपको विंड बताया, रिवर का भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है यहाँ पे, वो भी इरोजन करती है, ग्लेशियर्स भी इरोजन करते हैं पहाड़ों के, और उसके बाद हम बात करें अंडरग्राउंड वाटर जो है उसके कारण भी इरोजन होती है, बट ये सारा हम डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे जैसे आप आगे चलते जाओगे, ठीक है। अभी आप बस अब इतना ही याद रखो कि एक्सटर्नल प्रोसेसेस हमारे होते हैं और उस एक्सटर्नल प्रोसेस कॉन्टीन्यूसली अगर इस माउंटेन के ऊपर एक्ट करते जाएंगे, इस माउंटेन को क्या करेंगे, वो इरोड करेंगे, तोड़ेंगे, वेयरिंग डाउन करेंगे, और इससे क्या होगा, इस माउंटेन की हाइट जो है वो बार बार विंड जब स्ट्राइक करेगी इसकी हाइट जो है वो छोटी हो जाएगी। और ऑब्वियस सी बात है जब ये इरोड होगा, इरोडेड मटीरियल जो है ये ट्रांसपोर्ट होगा, ये ट्रांसपोर्ट कौन करेगा, या तो विंड ट्रांसपोर्ट करेगी इसको, या तो हम ये बात करें इसको रिवर जो है वो अपने साथ इसको लेकर जाएगी, ये भी जो लोड होगा इरोडेड लोड को।
साथ अपने लेकर जाके कैरी करके लेके जाती है रिवर। अभी माउंटेन जहाँ स्लोप है माउंटेन का, एक सेकंड इसको रब करने दो, माउंटेन का जहाँ पे आ, ऐसे स्लोप है यहाँ पे तो रिवर की स्पीड अच्छी खासी होगी, ठीक है, अच्छी इसकी गति होगी। बट जैसे हम बात करते हैं कि इसकी आगे रिवर जैसे पहुँचती जाएगी प्लेन रीजन में, यहाँ पे रिवर की स्पीड भी आहिस्ता होती जाएगी क्योंकि स्लोप रीजन जो है वो कम बनता जा रहा है। तब स्पीड जब आहिस्ता होगी तो ऑब्वियस सी बात है अब ये क्या करेगी, ये ट्रांसपोर्टेशन इसकी रिवर की कम हो जाएगी, ट्रांसपोर्टेशन कैपेसिटी कम हो जाएगी, चीज़ों को ट्रांसपोर्ट कैरी जो है वो कम कर पाएगी। यहाँ पे अब डिपोजिशन बनना स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ पे चीज़ों को जो साथ लेकर आई थी तोड़कर यहाँ पे डिपॉजिट करना शुरू कर देगी। तो यहाँ पे हमें जो है वो यहाँ से मटीरियल टूटा और यहाँ पे मटीरियल आके डिपॉजिट होना शुरू हो गया, ठीक है। तो हम ये देख रहे हैं यहाँ पे फिर प्लेन्स की फॉर्मेशन बनती हुई हमें देखने को मिलती है। यही जो रिवर अपने साथ सॉइल वगैरह या जो भी मटीरियल इरोडेड रॉक जो भी होगा, जो मटेरियल अपने साथ लेकर आ रही है यहाँ पे इसको पाइल अप करके यहाँ पे प्लेन्स की फॉर्मेशन जो है वो हमें बनती हुई देखने को मिलती है। तो यहाँ पे ये वही चीज़ बोली है, बाकी मैंने आपको बड़ा डिटेल में बता दिया है। ये जैसे आप हायर क्लासेस में जाओगे ना वहाँ पे सारी चीज़ें आएंगी ये, तो देख लो यहाँ पे वही चीज़ लिखी हुई है, ये देखो वही चीज़ लिखी है कि सेकंड क्या हमारा एक्सटर्नल प्रोसेस है, is the continuous wearing down and rebuilding of the land surface. वही देखा कि माउंटेन को ये क्या करेगा, तोड़ेगा, इरोड करेगा, फिर वही लैंड सरफेस में रीबिल्डिंग होगी, यानी कि यहाँ से माउंटेन टूटी और यहाँ पे आके मटीरियल रिवर या विंड अपने साथ लेकर गई, विंड भी इस मटीरियल को दूर कैरी करके लेके जाएगी और कहीं जहाँ उसकी वेलोसिटी विंड की कम हो जाएगी तो वहाँ पर क्या कर देगी, वहाँ से डिपोजिशन स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर मटीरियल डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा और यहाँ पर हमारा एक और लैंड सरफेस जो है वो रीबिल्ट होता हुआ देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये वही चीज़ लिखी है। बाकी the wearing away of the earth surface is called erosion. वही जब तोड़ा जाता है सरफेस को तो उसको क्या बोलते हैं हम, इरोजन बोलते हैं। The surface is being lowered, वही देखा उसकी हाइट जो है सरफेस की कम हो जाती है by the process of erosion. फिर वही जो इरोडेड मटीरियल होता है उसको आगे डिपॉजिट किया जाता है इन्हीं रिवर्स के द्वारा। वही यहाँ पे डिपॉजिट हो गया, यहाँ पे डिपोजिशन होती है, एक नया प्लेन्स की फॉर्मेशन देखने को मिलती है। These two process are carried out by, वही देखा ये दोनों प्रोसेस जो हैं इंटर्न, ये जो हमारा हम बात करें कि ये जो इरोजन और डिपोजिशन, इरोजन को हम एग्रेडेशन, इरोजन जो है, इरोजन जो है इसको इरोजन बोलेंगे और यहाँ पे हम डिपोजिशन जो है इसको एग्रेडेशन भी बोलेंगे, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे यहाँ पे इरोजन हो रही है और डिपोजिशन, दोनों प्रोसेस हमें देखने को मिल रहे हैं। यही विंड कर सकती है, रिवर्स कर सकती है, रनिंग रनिंग वाटर जो है यानी कि रिवर बोल सकते हो आप, आइस, विंड, ये सारी चीज़ें जो हैं ये कर सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ लिखी हुई है। तो बाकी broadly we can group different landform, तो बाकी यही है कि हम डिफरेंट डिफरेंट लैंड फॉर्म्स को जो है वो कैटेगराइज कर सकते हैं। हम ऐसे कर सकते हैं, एक एक हम कैटेगरी इस टाइप की लैंड फॉर्म्स की बना दें on the basis of हाइट बना दें, ठीक है, on the basis of height बना दे, यानी कि आप बोल सकते हो एलिवेशन बना दे। एक कैटेगराइज करते हैं लैंडफॉर्म्स के on the basis of slope, ठीक है। जैसे ही हम बात करें माउंटेन्स देख लो, माउंटेन की हाइट ज़्यादा है, प्लेट्यू की हाइट थोड़ी कम है और प्लेन्स की बिल्कुल ही कम हाइट है, ठीक है। जब भी हम हाइट को मेजर करते हैं from the sea level measure करते हैं, क्योंकि सी लेवल जो है उसको हम क्या कंसिडर करते हैं, ज़ीरो मीटर हाइट उसकी कंसिडर करते हैं। इसलिए जब भी कोई हाइट को मेजर किया जाएगा फ्रॉम द सी लेवल किया जाता है। तो यहाँ पे ये वही चीज़ लिखी हुई है कि लैंड फॉर्म्स को जब भी कैटेगराइज किया जाएगा तो हम कैसे किस बेसिस में करते हैं, ऑन द बेसिस ऑफ उसकी एलिवेशन हाइट की बेसिस में करते हैं और स्लोप की बेसिस में करते हैं। और उसमें कौन से लैंड फॉर्म जैसे माउंटेन देख लो, प्लेट्यूज देख लो, प्लेन्स देख लो, ये हमारे इसमें कैटेगराइज किए जाते हैं, ठीक है। तो बाकी यही अभी बेसिक था, बाकी जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे ये एक एक करके जो है वो डिटेल आता जाएगा, ठीक है। बाकी एक्टिविटी भी देख लो, अगर आप एक्टिविटी भी ये करना चाहो तो इंटरेस्टिंग है, इसमें बस कुछ नहीं बोला, बस यही एक पेपर लो, इस पेपर में आप क्या करो, यहाँ से फोर्स लगाओ, इस पेपर में आप यहाँ से फोर्स लो, यानी कि एक हाथ अपना यहाँ पे रखो, एक हाथ अपना यहाँ पे रखो, ठीक है। ये एक हाथ जब यहाँ रखोगे, इधर जब इस तरह फोर्स लगा रहे हो इसके अपोजिट दोनों के, तो हम ये बोलेंगे यहाँ से पेज क्या होगा, पेज आपका ऐसे उठेगा, ठीक है। ऐसे उठेगा तो ये क्या बन रही है, माउंटेन बन रही है। तो माउंटेन भी कुछ ऐसी ही होती है, हमारी एक यहाँ प्लेट आ रही लिथोस्फेरिक, एक प्लेट यहाँ पे आ रही, टकराती हैं, टकराने से ये हमारा अर्थ स्ट्राटा होता है और अर्थ स्ट्राटा जो है वो पाइल अप होता जाता होता जाता और यहाँ पे माउंटेन की फॉर्मेशन ले लेता। बट कैसे होता है वो यहाँ पे डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा, कि जैसे आप हायर क्लासेस में जाओगे ये सब वहाँ पर डिटेल में आएगा, अभी आपको यहाँ पर समझ ये नहीं आने वाला, ठीक है। अभी आप बस यही याद रखो जो मैंने आपको पढ़ाया है एन सी ई आर टी में, यही सफिशेंट अभी आपके लिए, ठीक है। तो बस इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.